अभिषेक जी बताइए कैसे आ गए यहाँ पर लौट करके?
आपकी न्यूज़ देख के आ गए। मेरे बीवी को देखा, मैं अपनी बच्चा को देखा, रोने आ गया तो मैं घर से भाग के चला आया।
अच्छा न्यूज़ के मार्फत से आप तक बात पहुँची कि आपकी बीवी मायूस हो रही है रो रही है आपके बच्चे रो रहे हैं इसलिए लौट करके आ गए।
हाँ इसी लौट के आ गए।
अब तो छोड़ करके भागिएगा नहीं ना?
नहीं जाएँगे कभी भी नहीं।
नहीं जाइएगा ना?
नहीं, कभी भी नहीं। यहीं रहेंगे, यहीं कमा के खिलाएँगे, यहीं दुख सुख जीवन कटा कटा लेंगे, यहीं गाँव में।
हाँ। अच्छा।
घर नहीं जाएँगे, कभी भी लौट के नहीं जाएँगे।
देखिए घर जाइए माता पिता से फ़ोन से बात कर सकते हैं दुआ सलाम कर सकते हैं ठीक है। और हाँ जा भी सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है मना नहीं है इस चीज़ के लिए कोई दिक्कत नहीं है। आपके माता पिता ने आपको पैदा किया है तो उनका भी कुछ हक बनता है। कमाइए तो आप कम से कम आप तीस परसेंट ही मान लीजिए हज़ार रुपये कमाते हैं तो कम से कम तीन सौ चार सौ रुपये या आधा रुपये उनको उनको दीजिए आधा रुपये अपने पास रखिए। हम हम नहीं चाहते हैं कि एक माता पिता का रिश्ता टूट जाए माता पिता के साथ बच्चे का रिश्ता टूट जाए, भाई के साथ भाई का रिश्ता टूट जाए, समाज का रिश्ता टूट जाए, हम कभी नहीं चाहते हैं। लेकिन बस यही है कि देखिए, समाज का ये एक काला आईना है, काला सच है कि शादी करने के बाद हर बच्चे आजकल हर चौथे पाँचवें महीने के बाद अलग हो रहे हैं। ऐसे ही माँ बाप अपने बच्चे को देख करके खुश रहते हैं कि चलो हमने शादी कर दिया, चार पाँच महीना ऐसे उसके बाद अलग हो गया अपना ज़िंदगी वो लोग जी लेंगे। शादी करने के बाद आजकल कौन किसका बच्चा अपने साथ रहता रखता है या फिर रहता है बच्चा माता पिता के साथ, आजकल नहीं दिखने को मिला है। आप ये मान लीजिए कि हमने बच्चे की शादी नहीं की या मेरी पसंद नहीं है, उसकी पसंद थी, शादी हो गई है, उसके बच्चे भी हैं, तो भले अपना वो अलग ही रह रहा है। इस तरह बात को लीजिए और बात को भूल जाइए, क्योंकि किस लोभ के कारण आप लोग ये कर रहे हैं। माने ज़मीन जायदाद है तो बाकी आपके पास स्टाफ रखिए, आदमी रखिए, नौकर चाकर रखिए। वैसे जो महिलाएँ होती है, जो बहू होती है, बेटी होती है, खेत में काम करने के लायक के लिए नहीं बनती हैं वो। इज्जत है घर का, उसको अपने घर में रखिए। हम लोग के भी परिवार हैं, हम लोग के घर में भी माँ बाप हैं, मतलब महिलाएँ हैं। कभी हमने नहीं बोला कि तुम दरवाजे पर चले जाओ ये काम करने के लिए, वो काम करने के लिए। हाँ, कभी कभार अपना खेत देखने घूमने जाती है, वो काम करने नहीं आती है। वो हर किसी का परिवार जाती है, लेकिन जाती है तो सलीके में जाती है, पर्दे में जाती है। लेकिन एक ज़मींदार होने के बाद आप ये बोलेंगे कि हमारी बहू जाए खेत में मकई काटने के लिए, गेहूं काटने के लिए, अनाज लगाने के लिए, तो ये तो गलत है। तो फिर ज़मींदार होने का क्या फ़ायदा आपको? बेहतर है कि आप तो मजदूर बनिए फिर तो।
अभिषेक जी ने अपनी बातें रखी है, इसे लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। जाने से पहले बस हम इतना ही कहेंगे कि देखिए, ज़िंदगी बहुत छोटा है, छोटी ज़िंदगी है, पचास साठ साल लोग ऐसे गुजार लेते हैं। खुशी खुशी ज़िंदगी बिताइए। ये सब चीज़ हवस है, शादी करना या फिर किसी के चक्कर में रहना एक बस थोड़े पल समय के लिए एक हवस है जो साल भर छः महीने के बाद वो ख़त्म हो जाता है। दो साल, तीन साल, मैक्सिमम पाँच साल, उसके बाद आम ज़िंदगी हो जाती है कि भाई नमक लाओ, चावल लाओ, गेहूँ आटा लाओ, ये लाओ, वो लाओ, बच्चे को पढ़ाओ, खाना लाओ, इसी में ज़िंदगी कटती है। तो आप चाहे बड़ा से बड़ा मतलब परी को लेकर घर में आ जाइए या फिर किसी को लेकर आ जाइए, तीन साल के बाद तो मामला वही होना ही है। तो बेहतर है कि जो ज़िंदगी आपने एक के साथ गुजारा है या गुजारने की कोशिश कर रहे हैं, उनके साथ संवारिए ज़िंदगी को, ताकि आपकी ज़िंदगी आसानी हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात इनके लिए क्या है कि देखिए, इसके लिए इनके माँ बाप के जो नज़रों में अलग ही इज्जत होगा। बाकी इसे लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। फिलहाल के लिए मुझे इमरान को दीजिए यहीं पर इजाज़त। नमस्कार।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हर अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे।